मुरली की तान बज रही हो।
मुरली की तान उठ जाग रे इंसान, मिल जाएंगे भगवान तेरे द्वार पे पुकारता हो। मुरली की तान बज रही हो।
ओम शांति। आज प्यारे बाप दादा के साकार ईश्वरीय मधुर महावाक्य हैं 20 जुलाई 2023। आज की मुरली के सार में बाबा ने कहा कि सदा ईश्वरीय मौलाई मस्ती में रहने के लिए वह सदा अचल अडोल अवस्था बनी रहे, उसके लिए अपने घर में एक बाबा का कमरा बनाओ जिसमें शिव बाबा का चित्र लगाओ। घड़ी घड़ी जाकर बाबा के सामने बैठो, बाबा से बातें करो तो सारा दिन याद बनी रहेंगी। जैसे भक्ति मार्ग में अपने घर में पूजा की कोठरी अथवा मंदिर बनाते हैं, उसके लिए बाबा ने विशेष और बार-बार आज अटेंशन दिलाया कि अपने घर में बाबा का कमरा जरूर होना चाहिए। और कहा घर में कोई हंगामा होता है, कोई बात हो जाती है तो फट से जाकर बाबा के सामने बैठ जाओ। बाबा कहे तुमको एक शिव बाबा की याद का अजपा जाप करना है, एक बाबा के सिवाय और कुछ भी याद न आए। और बाबा से बातें करो, बाबा आप आए हो, कितने मीठे हो, आप हमारे बाबा हो ना। और एक शिव बाबा की ऐसी अटूट याद से कमरे में ऐसा वाइब्रेशन फैल जाएगा जैसे बाबा का कमरा ही वैकुंठ बन जाएगा। बाबा ने यह भी कहा कि यूं तो कोई चित्र रखने की दरकार नहीं है, परंतु माया याद भुला देती है। बाबा के चित्र को देखते रहेंगे तो बाबा की याद सहज बनी रहेंगी। सुनते हैं बाबा के इन अनमोल मधुर महावाक्यों को विस्तार से। आज बाबा कहे, मीठे बच्चे, शिव बाबा का चित्र एक कोठरी में रख दो, घड़ी घड़ी जाकर उसके पास बैठ बातें करो तो सारा दिन याद बनी रहेंगी। आज मुरली से प्रश्न है, नया और अनोखा प्यार कौन सा है जिसकी अनुभूति केवल संगम पर ही होती है? उत्तर में बाबा ने कहा, विचित्र बाप के साथ प्यार करना, यह है नया प्यार। तुम जानते हो निराकार विचित्र बाबा इस साकार ब्रह्मा बाबा में आया हुआ है। हम उनके सामने बैठे हैं, हमें संगम पर डायरेक्ट ईश्वर का प्यार मिलता है। यह है नया और अनोखा प्यार। सारा कल्प देहधारियों से प्यार किया, अब विदेही बाप से प्यार करना है। ऐसा प्यार संगम पर ही होता है। आज मुरली में गीत बजा, कौन आया मेरे मन के द्वारे, ज्ञान की जनकार लिए।
ओम शांति। बच्चे जानते हैं बेहद का बाप विचित्र निराकार है और अभी एक नया प्यार लेकर के हम बाबा के पास बैठे हैं व आए हैं। इनको नया प्यार कहते हैं। ईश्वर का प्यार सिर्फ एक बार बच्चों को मिलता है। बच्चे समझ सकते हैं बरोबर परमपिता परमात्मा को हम सब याद करते हैं। वह बैठ बच्चों को पढ़ाते हैं। वह निराकार विचित्र बाबा इस ब्रह्मा बाबा में आया हुआ है। परमपिता परमात्मा हम आत्माओं का बाप हैं। हम अभी उनको जान पहचान गए हैं। यह प्यार भी अनोखा है। वैसे तो हमेशा देहधारियों को ही प्यार किया जाता है। यह है विदेही बिगर देह के। हम उनके सामने बैठे हैं, बहुत प्यार से आकर पढ़ाते हैं। तो नई बात हुई ना। आगे जो आशाएं थी, धन मिले, महल मिले, यह सब आशाएं बदल गई हैं। सारी दुनिया में तुम्हारी आशा बदली हुई है। हम अभी बाबा से विश्व का मालिक बनने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। अभी तुम संगम पर बैठे हो, जानते हो वही सब आत्माओं का बाप पतित पावन शिव है। याद भी उनको ही करते हैं। अभी तुम बच्चे सन्मुख बैठे हो, दिल में उमंग है। बेहद के बाप से बेहद का वर्षा लेना है। कितना विचित्र अनोखा वंडरफुल बाबा है। आज बाबा विशेष बाबा के प्यार और स्वरूप को स्पष्ट कर रहे हैं कि बाबा कितना अनोखा है और उनका प्यार भी कितना अनोखा है। और यह अनोखा वंडरफुल प्यार मिलता है संगम पर और मिलता है हम बच्चों को। यह और कोई नहीं जानते, सिर्फ तुम ही जानते हो बाप कैसे अपना बनाकर फिर पढ़ाते हैं। तो ऐसी क्या युक्ति करें जो घड़ी घड़ी बाप को याद करते रहे। बाप राय देते हैं हर एक अपने घर में शिव का चित्र रख दे। शिव बाबा का चित्र देख समझेंगे बेहद का बाबा पतित पावन आया हुआ है, पावन दुनिया स्थापन करने। उनसे हम अभी पाँच हजार वर्ष पहले मुआफिक वर्षा ले रहे हैं स्वर्ग के स्वराज्य का। आत्मा जानती है हम स्वर्ग में जाकर शरीर के साथ राज्य करेंगे। जो बात अभी स्वप्न में भी नहीं थी अब वह आया है। तो एक कोठरी अपनी बनाई, शिव का चित्र रख उसमें लिख देना चाहिए बाबा आया हुआ है। अर्थात बाबा कहते हैं तपस्या के लिए अपने घर में या सेंटर पर ऐसा छोटा सा रूम बनाया हुआ हो जहां बीच-बीच में जाकर तपस्या करे और साथ-साथ दूसरों को भी यह मैसेज दे कि स्वयं परमपिता परमात्मा आया हुआ है। उनको आना ही है स्वर्ग की स्थापना करने, नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाने। घड़ी घड़ी शिव बाबा को देखते रहेंगे तो याद रहेंगी। चित्र गले में भी डाल देते हैं, पति का चित्र भी गले में डाल देते हैं ना। तुम बच्चों के लिए भी तैयार करा रहे हैं। पारलौकिक बाप को याद करना बड़ा अनोखा है।
और सभी की याद को समेट एक शिव बाबा को याद करना है। जैसे भक्ति मार्ग में भी अपने घर में पूजा की कोठरी अथवा मंदिर बनाते हैं ना, वैसे ज्ञान मार्ग में भी कोठरी बनाई उसमें शिव बाबा का चित्र रख देना चाहिए। मनुष्य समझते हैं ब्रह्मा कुमारियों की मुरली विकार से छुड़ाती है। बाबा कहे अरे यह तो अच्छा है ना, पावन बनने लिए जरूर विकारों को तो छोड़ना होगा। बाबा कहते बिगड़ते हैं, भक्ति क्यों छुड़ाते हो? अच्छा, हम भक्ति करते हैं एक की, दूसरा ना कोई, और संग बुद्धि योग तोड़ देना है। आज बाबा निराली बात बता रहे हैं कि एक शिव बाबा को याद करना, एक के प्रति श्रद्धा, भावना, निश्चय और अटूट प्यार रखना, यह भी जैसे एक की भक्ति करना हुआ। तुम्हारी युद्ध माया से है, तुम बाप को याद करते हो, माया तोड़ने की कोशिश करती है, तुमको शिव बाबा से वर्षा मिलता है। ऐसे याद करते रहेंगे, शिव बाबा को देखते रहेंगे तो तुम्हारी कोठरी वैकुंठ बन जाएंगी। आज बाबा कितनी निराली बात समझाकर नशा दिला रहे हैं कि अगर एक छोटे से स्थान पर बैठकर तपस्या करेंगे तो वहां पर ऐसी महसूसता होंगी कि जैसे यहाँ ही वैकुंठ बना हुआ है। मीरा भी भक्ति करती थी तो वैकुंठ का साक्षात्कार करती थी, उनको भी साक्षात्कार कराने वाला शिव बाबा है। तुम्हारी बुद्धि में अब आया है, हम शिव बाबा से विश्व का मालिक बनते हैं। भक्ति मार्ग में यह पता नहीं रहता शिव क्या करते हैं, क्यों उस पर बलि चढ़ते हैं। तुम समझते हो सबसे ऊंचे है शिव बाबा, उनको ही परमात्मा कहा जाता है। परमात्मा से जरूर नई चीज मिलेंगी, उनको हेवनली गॉडफादर कहा जाता है। स्वर्ग में है श्री कृष्ण, उनको फादर नहीं कहेंगे, वह तो बच्चा है। स्वर्ग स्थापन करने वाला बाप है निराकार, वह देहधारी नहीं है। यूं तो आजकल सबको फादर कहते रहते हैं, गांधी को भी बापूजी कहते हैं, परंतु सब धर्म वाले नहीं कहेंगे, अर्थ तो समझते नहीं। तुम जानते हो सबका बापूजी शिव बाबा हैं, शिव दादा नहीं बाबा हैं। वह निराकार दुनिया में रहते हैं। श्री कृष्ण को याद करेंगे, लेकिन वह तो वैकुंठ निवासी हैं। ऋषि मुनि आदि सब देहधारी यहाँ होकर गए हैं। परमात्मा है निराकार, उनको देह है नहीं। सर्वव्यापी के ज्ञान कारण बुद्धि किसी की भी चलती नहीं। बाप आकर बुद्धि का ताला खोलते हैं। यहाँ है नई बात। और सत्संगों में ऐसे नहीं समझते हैं कि शिव बाबा नॉलेज दे रहे हैं, वहाँ तो सब देहधारी बैठे हुए हैं। तुमको निश्चय है हम निराकार बाप से सुन रहे हैं। निराकार जरूर साकार में आए तब तो पहचाने। कल्प कल्प बाप आते हैं, आकर मालिक बनाते हैं, फिर भी माया कितना हैरान करती है, विघ्न डालती है। रुद्र ज्ञान यज्ञ में असुरों के विघ्न पड़ते हैं।
देह अभिमान आने से ही विघ्न पड़ते हैं। बाबा कहते हैं अपने को अशरीरी समझो, हम तो बाबा के बने हैं, बाबा वापस लेने आए हैं। यह शरीर छोड़ अब वापस जाना है, अपने से बातें करो। बाबा कहते हैं योग में एकाग्रता बनी रहे, उसके लिए अपने साथ ऐसे ऐसे बातें करो। सूक्ष्म देहधारी व स्थूल देहधारी सबकी याद छोड़नी है, पक्का निश्चय करना है। हम आत्माएं परमधाम से आई हैं, वहाँ के हम रहने वाले हैं। सतयुग में इतने जन्म राजाई की, चौरासी जन्म लिए, अब नाटक पूरा होता है, वापस जाना है। घर में कोई हंगामा हो तो कोठरी में शिव का चित्र रख दो। आज बाबा विशेष इस बात पर अंडरलाइन करा रहे हैं कि अपने घर में एक बाबा का कमरा जरूर होना चाहिए। ब्राह्मण लोग स्त्रियों को कहते हैं कि शिव की पूजा नहीं करनी है, परंतु शिव बाबा तो आते ही है माताओं के लिए। शिव के ऊपर तो बहुत जाकर लोटियां चढ़ाते हैं। पुजारी लोग खुश होते हैं क्योंकि माताएं सबसे जास्ती पैसे रखती हैं। भक्ति की सच्ची भावना अबलाओं माताओं में रहती है। पुरुष तो जैसे खग्गे हैं, घड़ी घड़ी बाहर निकल जाते हैं। बुद्धि योग बहुत भटकता है, स्त्री का पति तरफ बहुत मोह जाता है। तुम बच्चे समझते हो यह दुख धाम है, अब सुख धाम स्थापन करने वाला बाबा आया हुआ है। युक्तियां रचनी है, हम बाबा को याद कैसे करें? उनको इन आंखों से नहीं देखा जाता। यह आत्मा कहती है हमारा शिव बाबा बाप है। शिव का चित्र देखने से बड़ी खुशी होंगी। तुम बच्चों का योग भी अव्यभिचारी चाहिए, अर्थात एक बाबा की ही याद बनी रहे और कोई भी बुद्धि में ना हो, उसको कहते हैं अव्यभिचारी याद। शिव का चित्र रख घड़ी घड़ी याद करते रहो। ब्रह्मा बाबा ने अपना मिसाल बताया था, लक्ष्मी नारायण के चित्र से हमारा कितना प्यार था। फिर एक दिन ख्याल आया, लक्ष्मी दासी बन पांव दबा रही है, ऐसे तो ठीक नहीं है। तो आर्टिस्ट को कहा, इससे लक्ष्मी को तो मुक्त कर दो। बाकी नारायण का चित्र पॉकेट में पड़ा रहता था, एक पॉकेट में, एक मुरादी के बॉक्स में, अर्थात बाबा के पास नारायण का एक चित्र पॉकेट में पड़ा रहता था और दूसरा मनी बॉक्स पर पड़ा रहता था। घड़ी घड़ी चित्र देखता रहता था, जैसे मस्त, परंतु गुप्त रहता था, कोई देखे नहीं, नहीं तो कहेंगे यह क्या करता है। पहले श्री कृष्ण से प्यार था, फिर उनको छोड़ विष्णु से हो गया। जैसे भक्ति नौधा होती है, वैसे यह याद भी नौधा चाहिए। इससे प्राप्ति बहुत भारी है। उनसे तो कुछ नहीं, अल्पकाल के लिए थोड़ा सुख मिलता है, फिर दूसरे जन्म में मेहनत करनी पड़े। भक्ति में, धंधे आदि में मेहनत लगती है, कमाओ तब खाओ। बाबा तुमको इस एक जन्म में इतनी मेहनत कराते हैं जो 21 जन्म भोगते रहेंगे, कुछ मेहनत करने की दरकार नहीं रहेगी।
21 जन्म सदा सुखी रहेंगे। तो ऐसा बाप जो पुरुषार्थ करना सिखलाते हैं उनको याद करना चाहिए ना। कहेंगे श्वासोश्वास याद करो। गुरु लोग अपने शिष्यों को कहते हैं माला फेरो, राम राम करते रहो। बस राम राम जपते जपते रोमांच खड़े हो जाते हैं। राम की मस्ती में झूलते हैं, जैसे कि राम की पुरी में पहुंच गए। तुमको तो बाबा कहते हैं शिव बाबा की याद का अजपा जाप करो और कुछ याद न आए, परंतु माया भी सामना करती है। भक्ति मार्ग में थोड़े ही माया सामना करती है। यह है माया और ईश्वर के बच्चों की युद्ध। नाटक भी बनाते हैं। भगवान ऐसे कहते हैं, माया ऐसे कहती है। अभी है संगम युग। माया के उल्टे सुलटे संकल्प विकल्प तो आते रहेंगे। तूफान ऐसा जोर से लगता है जो मनुष्य को भी डराकर दूर फेंक देते हैं। यह फिर माया रावण का तूफान है। उनसे बचने की युक्तियां तो बाबा बताते रहते हैं। तुम कहेंगे हमको परम पिता परमात्मा राजयोग सिखलाते हैं। तुमसे कोई पूछे तुमको यह संन्यास किसने कराया, गुरु कौन है, बोलो परम पिता परमात्मा। ऐसा कोई नहीं कहेगा जिसको भगवान आकर संन्यास कराए। वह सब मनुष्य मनुष्य को कराते हैं। यहाँ बाप आकर कहते हैं देह सहित जो भी संबंध हैं उनको छोड़ो। इस पुरानी दुनिया का त्याग कर नई दुनिया को याद करो। सन्यासी ऐसे थोड़े ही कहेंगे। अब तो प्रैक्टिकल में पुरानी दुनिया का विनाश होना है, इसलिए सबका बुद्धि से त्याग कर एक बाप से बुद्धि लगानी है। तुम सगाई करते हो ना, देहधारी को याद किया तो सगाई कच्ची हो जाएंगी। सर्वधर्मानि परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज। मैं फलाना हूँ, यह हूँ, नहीं, बस वह सब छोड़ अपने को आत्मा समझो। चौरासी जन्मों को तो तुम जान गए हो, अब खुशी से वापस जाते हो। ताली बजानी चाहिए। हम आत्माएं एक शरीर छोड़ दूसरा लेती हैं। अपने को देही आत्मा समझना है। हम आत्मा पहले पहले गोरी पावन थी, फिर चौरासी जन्म लिए, अब वापस जाकर फिर आई स्वर्ग में राज्य करेंगे। यह स्वदर्शन चक्र फिराना कितना सहज है। शिव का चित्र तो पॉकेट में पड़ा रहे। बाबा आप आए हो, कितने मीठे हो, हमारे बाबा हो ना, ऐसी ऐसी बातें करनी चाहिए। बाबा साथ में विधि भी बता रहे हैं कि याद में जब बैठते हैं तो ऐसे ऐसे बाबा से बातें करनी है। श्री कृष्ण के साथ भक्ति मार्ग में ऐसी बातें करते थे ना, शिव का फर्स्ट क्लास लॉकेट सोने चांदी का बनाएंगे, गरीबों को सोने का, साहूकारों को चांदी का देंगे। यह माताएं बड़ी मीठी हैं, गांव वालों में भावना अच्छी रहती है। साधारण बच्चों को देख बाबा भी खुश होते हैं। श्री कृष्ण को गावड़े का छोरा कहते हैं ना। बाबा कहे श्री कृष्ण तो गावड़े का छोरा बन न सके, वह तो स्वर्ग का मालिक है। इनकी ब्रह्मा बाबा की और श्री कृष्ण की बातें मिक्स कर दी हैं। गावड़े का पूरा अनुभव इनको ब्रह्मा बाबा को है, तो शिव बाबा व श्री कृष्ण गावड़े का छोरा बन न सके। हाँ, यह दादा ब्रह्मा बाबा छोटेपन में था, पला ही गावड़े में हूँ। ब्रह्मा बाबा कहते हैं मैं पला बड़ा ही छोटे गांव में हूँ, तो इस साधारण तन में फिर बाप ने आकर प्रवेश किया है। बाबा ने मुख्य बात समझाई है कि सारा मदार है याद पर, याद कभी भूलनी नहीं चाहिए। लौकिक बच्चा थोड़े ही कभी कहेगा मैं बाप को भूल जाता हूँ। सजनी कभी साजन को भूल जाती है क्या? इम्पॉसिबल है। यह है तुम बच्चों के लिए मेहनत। निरंतर याद के अभ्यास से ही विक्रम विनाश होंगे, नहीं तो फिर सजा खानी पड़ेगी, विजय माला में आ नहीं सकेंगे। कमाल है बाप की जो बूढ़ियों, गरीबों, गणिकाओं, अहिल्याओं, कुब्जाओं आदि को आकर अपना बनाते हैं। यूं तो कोई चित्र की दरकार नहीं है, परंतु माया भुला देती है, इसलिए चित्र रखा जाता है। बुद्धि में रहना चाहिए, हम जाते हैं बाबा के पास। बुद्धि में रहना चाहिए, हम जाते हैं बाबा के पास। रास्ता देख लिया है मुक्ति जीवन मुक्ति का, और कोई पंडा होता ही नहीं है। इनको इंद्रप्रस्थ भी कहते हैं। कोई पतित आकर छिप करके बैठेगा तो पत्थर बुद्धि बन जाएगा। बाबा तो अंतर्यामी है ना, अर्थात सब जानते हैं। यह बाबा ब्रह्मा बाबा बाहरयामी है। उस शिव बाबा को झट मालूम पड़ जाता है पतित छिपा हुआ बैठा है। तो जिसने ऐसे पतित को लाया है उनको और जो पतित आकर बैठा होगा उन दोनों को सजा मिलेंगी। इसलिए कभी भी पतित को नहीं लाना चाहिए। लॉ ऐसे कड़े हैं, कोई पतित छीछी को नहीं बिठाना चाहिए, नहीं तो बड़ी कड़ी सजा के भागी बन जाएंगे। यहाँ कोई चोरी ठगी चल न सके। पाप और पुण्य का हिसाब किताब धर्मराज के पास रहता है। बाबा कहते यह सत्यम शिवम सच का दरबार है, यहाँ कोई भी झूठ ठगी छिप नहीं सकती। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को भी याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते।
सारी मुरली से धारणा के लिए सार है। पहला, सभी की याद को समेट, बुद्धि योग सभी से तोड़ एक बाप की याद में रहना है। शिव बाबा की कोठी बनाई, उनकी अव्यभिचारी याद में बैठना है। दूसरा, अपने आप से मीठी मीठी बातें करनी है। हम पहले कितने सुंदर गोरे पावन थे, फिर चौरासी जन्म लिए, अब खुशी से वापस जाते हैं। ऐसे अपने साथ बातें कर स्वदर्शन चक्र फिराना है। आज बाबा ने वरदान दिया, स्वचिंतन और स्वदर्शन द्वारा हीरे समान अमूल्य जीवन का अनुभव करने वाले बेदाग भव। स्वचिंतन और स्वदर्शन द्वारा हीरे समान अमूल्य जीवन का अनुभव करने वाले बेदाग भव। स्पष्टीकरण है, हीरे समान अमूल्य जीवन का अनुभव करने के लिए सदा स्वचिंतन करो और स्वदर्शन चक्रधारी बनो, क्योंकि हीरे को दागी बनाने वाली केवल दो बातें हैं, एक परदर्शन, दूसरा परचिंतन। यही दो बातें संग के रंग में स्वच्छ हीरे को दागी बना देती हैं। इसलिए इस मूल बीज को समाप्त कर स्वचिंतन करो और स्वदर्शन चक्र फिराओ तो धूल और दाग लग नहीं सकता। सदा बेदाग सच्चा हीरा चमकता हुआ अमूल्य हीरा बन जाएंगे। बाबा ने सदा बेदाग सच्चा हीरा चमकता हुआ अमूल्य हीरा बनने की विधि बताई कि दो बातों से सदा दूर रहना है। एक तो पर दर्शन, दूसरों को नहीं देखना है, और दूसरा पर चिंतन, दूसरे किसी का भी चिंतन नहीं करना है, सिर्फ स्व का दर्शन करना है, स्वयं को देखना है, स्वयं को महसूस करना है, स्वयं की आत्मानुभूति करनी है। तो बाबा कहते आत्मा अमूल्य बेदाग हीरा बन जाएंगी। आज का स्लोगन है, विचित्र बाप के चित्र और चरित्र को याद करने वाले ही चरित्रवान हैं। विचित्र बाप के चित्र और चरित्र को याद करने वाले ही चरित्रवान हैं। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।